इंडिया इन इट्स नेबरहुड को हम पढ़ रहे थे और इसी की अगली कड़ी में हम भारत और बांग्लादेश के रिलेशनशिप्स को देखेंगे। इसमें यह है कि भारत अब बांग्लादेश के साथ अपनी सबसे अधिक बाउंड्री शेयर करता है। ये है चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की बाउंड्री है। पाँच स्टेट हैं असम, वेस्ट बंगाल, मिजोरम, मेघालय और त्रिपुरा। इनके साथ ये बॉर्डर शेयर करता हुआ नजर आता है। ये है बांग्लादेश और ये सारे स्टेट हैं जिनसे ये बॉर्डर शेयर करता हुआ नजर आएगा। बांग्लादेश भारत का सबसे बड़ा बिगेस्ट ट्रेड पार्टनर है और आप इसमें ये भी देखेंगे कि साउथ एशिया में अगर भारत का सबसे बड़ा बिगेस्ट कोई भी ट्रेड पार्टनर है, व्यापारिक साझेदार है, तो वो बांग्लादेश ही है। भारत का जो सेकेंड बिगेस्ट ट्रेड पार्टनर है वो भी बांग्लादेश है चाइना के बाद, ये भी ध्यान रखना है। साउथ एशिया में पहले नंबर पे भारत का की दोस्ती दिखाई देती है और चाइना के बाद जो है वो बांग्लादेश दूसरे नंबर पे सबसे बड़ा ट्रेड भारत के साथ करता है। भारत और बांग्लादेश के बीच जो है वो 18 बिलियन का ट्रेड होता है। इसमें भारत को ही फ़ायदा बहुत ज़्यादा मिलता है। भारत जो है एक तरीके से बांग्लादेश को हर तरीके से मदद करते हुए आया है। बांग्लादेश जो है वो लार्जेस्ट रेसिपेंट है इंडियंस लाइन ऑफ क्रेडिट की। लाइन ऑफ क्रेडिट एक तरीके का लोन होता है, इसमें पैसे नहीं दिए जाते, इसमें सामान दिए जाते हैं उधारी पे, ठीक है। आठ बिलियन डॉलर जो यूएस डॉलर है उस उतने भारत ने इसको बांग्लादेश को लाइन ऑफ क्रेडिट दिया है। रिसेंटली भारत ने 500 मिलियन डॉलर जो है वो क्रेडिट देने की बात कही है और इस ये क्रेडिट लाइन ऑफ क्रेडिट इसलिए दिए जाएँगे क्योंकि भारत और बांग्लादेश साथ मिलकर डिफेंस इक्विपमेंट का प्रोडक्शन करते हुए नजर आपको आएँगे, ठीक है। 1971 की वॉर के बाद बांग्लादेश जो है वो जन्म लेता है, ठीक है। और जो पूर्वी पाकिस्तान हुआ करता था, अब एक नया देश जो है वो बांग्लादेश के रूप में वो उभरा, ठीक है। और चूँकि बांग्लादेश भारत ने बनाया था तो भारत की बांग्लादेश से अच्छी दोस्ती होती है। 1972 में भारत ने बांग्लादेश के साथ ट्रीटी ऑफ पीस और फ्रेंडशिप जो है वो साइन किया। भारत और बांग्लादेश में चौवन ऐसी रिवर्स हैं जो बाउंड्री बनाती हुई नजर आती हैं। कुछ ऐसे रिवर्स हैं जो डिस्प्यूट भी पैदा करते हैं इन दो कंट्रियों के बीच में, जैसे कि टिस्टा है, गंगा है, Tipaimukh hydro electric power project है जो बराक नदी के ऊपर है। ये सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिन पर बांग्लादेश जो है वो भारत के साथ टफ निगोशिएशन करता हुआ नजर आता है। भारत और बांग्लादेश हालाँकि इंटरनेशनल फोरम पर एक दूसरे को सहयोग करते हुए नजर आते हैं, चाहे वो सार्क की बात हो या बिम्स्टेक की बात हो। और भारत और बांग्लादेश ने एक तरीके से साथ मिलकर बीबीआईएन भी बनाया है। बीबीआईएन में बांग्लादेश है, भूटान है, इंडिया और नेपाल है, ताकि कि ट्रांसपोर्टेशन सही तरीके से इन चारों कंट्रियों के बीच में लॉजिस्टिकली सपोर्ट किया जा सके।
Indian Ocean Rim Organisation for Regional Cooperation, इसमें भी बांग्लादेश जो है भारत के साथ है। तो बांग्लादेश इसलिए न्यूज़ में है, क्यों हम बांग्लादेश को पढ़ रहे हैं? क्योंकि बहुत सारे इनिशिएटिव इंडिया और बांग्लादेश ने साथ मिलकर जो है वो काम करने की बात कही है कि हम फ्यूचर में कोऑपरेशन करेंगे, सहयोग करेंगे इन दो कंट्रीज़ के बीच में। ये दोनों कंट्रीज़ ने बार बार बताया है। देखो, हुआ ये है कि भारत जिस तरीके से भारत ने यूएई के साथ सीपा साइन किया, सीपा का फुल फॉर्म होता है कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट, उसी तरीके की बात जो है वो बांग्लादेश के साथ चल रही है। अच्छा, इसमें है क्या कि सीपा एक बायलैटरल एग्रीमेंट होता है, मतलब दो देशों के बीच के एग्रीमेंट को बायलैटरल एग्रीमेंट कहते हैं, जो गुड्स और ट्रेड के लिए होगा और साथ ही साथ उन दो कंट्रियों के बीच में इन्वेस्टमेंट भी आएंगी और उन दोनों कंट्रियों के बीच जो है वो कंपटीशन भी वाजिब है आएगा। और दो कंट्रियां अगर सीपा पास करती हैं तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स भी इन दोनों कंट्रियों के एक दूसरे में शेयर होते हुए नजर आएंगे। तो ओवरऑल सीपा पास करने से दो कंट्री जो है वो ट्रेड के, के आधार पर दोनों में फ्रेंडशिप होती हुई नजर आएगी, ट्रेड बाउंड्री हटाते हुए नजर आती है दो कंट्रीज। ठीक है, ये बातें बांग्लादेश के साथ चल रही है। साथ ही साथ भारत ने जो वाटर शेयरिंग एमओयू है उसको साइन कर लिया है बांग्लादेश के साथ, जो कौसरिया रिवर के ऊपर है। ठीक है, ये पहली ऐसी पैक्ट है उन्नीस सौ छियानवे के बाद, गंगा वाटर ट्रीटी के बाद, जो बांग्लादेश के साथ वाटर डिस्प्यूट को लेकर साइन हुई है। गंगा वाटर ट्रीटी उन्नीस सौ छियानवे के बाद ऐसी कोई पैक्ट साइन हुई है जो नई है, ऐतिहासिक है, तो वो है कौसरी, कौसियारा रिवर की जो एमओयू है वो भारत और बांग्लादेश के बीच में। कौसियारा रिवर कहाँ है? कौसियारा रिवर बराक नदी की एक ट्रिब्यूटरी है। बराक नदी हालांकि दो भाग में सेपरेट होती है, एक कोसियारा और दूसरा सुरमा। ठीक है, तो सुरमा तो आ, भारत सुरमा के ऊपर कोई विवाद नहीं होता, लेकिन कौसियारा के ऊपर जो है वो अच्छा खासा विवाद है और इनकी वाटर शेयरिंग को लेकर जो है वो एमओयू इन दो कंट्रीज ने साइन की है, ये भी याद रखेंगे। बराक रिवर आपको पता होना चाहिए कि कहाँ है और ये बहुत इंपॉर्टेंट रिवर में से एक है। भारत और बांग्लादेश जो है वो एक तरीके से वाटर को कैसे बांट रहे हैं, हमने पिछले भी क्लासेस में देखा था कि वाटर शेयरिंग के अलग-अलग टेक्निक हैं पूरे विश्व में बांटने के, और उन सारे टेक्निक के बेसिस पे भारत और बांग्लादेश काम करता हुआ नजर आता है। साथ ही साथ कनेक्टिविटी, ज़बरदस्त कनेक्टिविटी भारत और बांग्लादेश के बीच हो रही है, क्योंकि भारत को जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हैं उन स्टेट में बहुत अच्छी ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा कैसे हो पाएगी ये सोचनी है। तो इसलिए भारत बांग्लादेश के साथ अच्छे प्रोजेक्ट्स में लगे हुए हैं और ये सारे प्रोजेक्ट्स जो हैं वो बेस्ड करती हैं कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में जो है हम किस तरीके से उसको सपोर्ट कर सकें। जैसे कि अगर आप इनलैंड वाटर ट्रांजिट की बात करें, यानी protocol on inland water transit and trade, इसका मुख्य उद्देश्य तो यही है कि कॉमर्स और ट्रेड जो जलमार्ग से होगी इंडिया और बांग्लादेश के बीच, उसको बढ़ावा दिया जा सके। ठीक है, इसी में, इसी P P I W T T में जो है नए नए रूट्स जोड़े गए हैं, जैसे कि दो नए रूट्स और भी जुड़े, जैसे सोनामुरा से दाऊद खांडी रिवर जो गोमती के ऊपर है वो रूट्स जुड़े हैं। साथ ही साथ आप देखेंगे कि पद्मा के ऊपर जो है वो धौलिया टू गोदागिरी जो है वो अप टू अरीचा, इन तक जो है वो रोड निकालते हुए नजर आते हैं। मतलब एक तरीके से ट्रांसपोर्टेशन की लाइन निकालते हुए नजर आती हैं, जो वाटरवेज हैं वो निकालते हुए नजर आती हैं। तो ये इनलैंड वाटरवेज के जो प्रोटोकॉल हैं वो आप देख सकते हैं। भारत और बांग्लादेश ने दोस्ती पाइपलाइन प्रोजेक्ट भी स्टार्ट की, जो सिलीगुड़ी से पार्वतीपुर तक जो है जाएंगी, जो बांग्लादेश के जो एनर्जी क्राइसिस है यानी डीजल सप्लाई है उनको प्रोवाइड करता हुआ नजर आएगा। भारत और बांग्लादेश ने मिलकर एक रेलवे लिंक जो है वो भी इस्टेब्लिश की है कि जो आप देखेंगे कि चिल्लाहाटी जो बांग्लादेश में है और हल्दीबारी जो इंडिया में है, इन दोनों के बीच रेलवे लिंक भी स्टार्ट होती हुई नजर आएगी। फैनी ब्रिज जिसको मैत्री सेतु भी कहते हैं, जो फैनी रिवर पे है, वो भारत और बांग्लादेश को कनेक्ट करते हुए नजर आएगा। त्रिपुरा में एक जगह है सबरूम, सबरूम से बांग्लादेश का एक जगह है रामगढ़, सबरूम से रामगढ़ जाने के लिए जो है आपको मैत्री ब्रिज का इस्तेमाल करना पड़ेगा और ये बहुत बड़ी जो है वो एक कनेक्शन की माध्यम है वो टू त्रिपुरा एंड बांग्लादेश। ठीक है, जो फैनी रिवर और बहुत ये मैत्री सेतु जो है वो बहुत न्यूज़ में भी रहा अपने इम्पोर्टेंस के कारण। ठीक है, चीटागांव और जो मंगला पोर्ट है बांग्लादेश की वो आ, इंडिया इस्तेमाल कर रहा है। वो क्यों इस्तेमाल कर रहा है? क्योंकि वो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में जो भी गुड्स जाते हैं भारत की तरफ से वो इसी पोर्ट्स का इस्तेमाल होते हुए नजर आती है। ठीक है, अगरतला और अखौरा रेल लिंक जो है वो भी स्टार्ट हो रही है। इस तरीके से भारत ने क्या किया है कि बहुत सारी कनेक्टिविटी के प्रोजेक्ट्स जो है बांग्लादेश के साथ इस्टेब्लिश किए हैं। इससे बांग्लादेश को फ़ायदा ये है कि एक बनी बनाई जो नॉर्थ ईस्टर्न मार्केट है वो बांग्लादेश को मिल रही है, साथ ही साथ जो लॉजिस्टिक्स से कमाई बांग्लादेश को हो रही है, ट्रांसपोर्टेशन से कमाई जो बांग्लादेश को हो रही है वो भी एक बहुत फिनोमिनल है। ठीक है, तो हम आगे बातचीत करें कि कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स में जैसे कि आ, रूपसा ब्रिज की इनॉग्रेशन हुई जो खुलना से मोंगला पोर्ट के रेल प्रोजेक्ट्स हैं। कहाँ है खुलना? खुलना यहाँ है, आप ये देखेंगे कि ये है खुलना, और खुलना से जो है वो कह रहा है कि मंगला पोर्ट ये है, मंगला पोर्ट है बागेरहाट डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। तो खुलना से मंगला पोर्ट तक जो है वो क्या किया जाएगा आ, कि एक रेल लाइन एस्टेब्लिश करने की बात भी की जा रही है। फिर खुलना दर्शना रेलवे लिंक जो प्रोजेक्ट जो है वो भी उसको भी अपग्रेड करने की बात की जा रही है। जो एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको कैसे अपग्रेड किया जा जाए। जो जेडी दर्शना है वहाँ से जो इंडिया में है वहाँ से खुलना जो बांग्लादेश में है वहाँ तक कैसे कनेक्टिविटी जो है पैदा की जा सके, यानी कनेक्टिविटी इंडिया टू बांग्लादेश कैसे बढ़े, इस पर काम करनी है। पार्वतीपुर टू कौनिया जो है वो एग्जिस्टिंग जो बॉर्डर रेल है, रेल की सुविधा है जो अंग्रेजों के समय बिछाई गई थी, जो बिरौल है बांग्लादेश का और जो राधिकापुर है वेस्ट बंगाल का, इन दोनों को कैसे जोड़ा जाए, ये पार्वतीपुर और कौनिया रेलवे लाइन की मदद से जोड़ा जाएगा, ठीक है। और भी बहुत सारे मैत्री पावर प्लांट जो रामपाल खुलना में बन रहा है वो भारत भारत की मदद से बन रहा है, ठीक है, इंडियन डेवलपमेंट असिस्टेंस से बन रहा है, ठीक है। और इसमें भी कंसेशनल फाइनेंसिंग स्कीम के थ्रू बन रहा है, यानी कि हम सस्ते में उनको बनाकर रामपाल रामपाल एक जगह है खुलना में, वहाँ बनाकर दे रहे हैं मैत्री पावर प्लांट, ठीक है। किसको? बांग्लादेश को। तो बांग्लादेश को जो है अगर हम सस्ते में बना के दे रहे हैं तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है उसको सपोर्ट कर रही है Indian entities bidding for strategically important infrastructure projects abroad. तो इस तरीके के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो भारत हमेशा लेते आया है कि ताकि जो भी स्ट्रेटेजिकल कोई प्लेस है वो भारत के हाथ से ना छूट जाए। तो दिस इज ऑल अबाउट कि हमने बांग्लादेश में जो पोर्ट्स देखे, चाहे वो खुलना है चाहे वो मंगला पोर्ट है, खुलना से मंगला पोर्ट तक जो है वो आ, रेलवे प्रोजेक्ट्स की बात करी, और हमने मोंगला पोर्ट जो है वो कहाँ देखा है, बागेरघाट डिस्ट्रिक्ट के अंदर, हमने ये भी चर्चा की थी आपसे। साथ ही साथ आप एक चीज़ और भी देख देख लोगे कि यहाँ से जो है वो आप देखेंगे कि जो मोंगला पोर्ट है जो बागेरघाट डिस्ट्रिक्ट में है, वहाँ से सीधे रेलवे लाइन जा रही है जो अगरतला तक जो है वो जाएगी। तो एक तरीके से ये एक कनेक्टिविटी है कि हम इंडिया से कोई सामान हम भेजते हैं वो मंगला पोर्ट पे जा रहा है और मंगला पोर्ट से जो है सीधे सीधे अगरतला तक वो पहुंच रहा है या चिटागांव तक पहुंच रहा है, और फिर यहाँ से रेलवे लाइन अगर हम आगे बढ़ाएं तो हम यहाँ तक सामान पहुंचा सकते हैं। तो this is all about Bangladesh जिस uh, जितना PT365 में दिया हुआ था।